Hello guys, welcome to all of you, welcome बच्चों। सो, हम पढ़ रहे हैं अलजेब्रा। अलजेब्रा में geometric progression and this is geometric progression part two. Part one आप लोगों ने देख लिया होगा बेटा, जिसमें मैंने उसकी थ्योरी भी बताई थी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की, और साथ में ये भी बताया था कि, आ, कि क्वेश्चंस पे कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में और क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे जो कि ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पे होंगे। थोड़ा सा रिवाइज करते हुए चलूँगा मैं, रिवाइज करवा देता हूँ आपको थोड़ा सा हल्का सा, और फिर सीधे क्वेश्चंस पे आते हैं। टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, पेपर में हमें मिलता है, बड़े इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लूँगा मैं आज इस वीडियो में। अच्छे से लास्ट तक देखिएगा वीडियो को। तो ये सब कुछ बच्चों हमने लास्ट वीडियो में किया था, ये सारा मैंने आपको करवा दिया था, ठीक है। सम ऑफ जीपी कैसे निकालते हैं, सम ऑफ इन्फानाइट जीपी का क्या फॉर्मूला होता है, that is A upon one minus R, ठीक है। और ए क्या थी यहाँ पे, फर्स्ट टर्म, आर क्या थी यहाँ पे, कॉमन रेशो। एनथ टर्म निकालनी है जीपी की तो ए इंटू आर की पावर एन माइनस वन। बड़ा डीप में हमने डिस्कस किया था ये, तो ये सब कुछ आपने लिख लिया होगा। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो आप अभी, क्योंकि इस पे हम अभी क्वेश्चंस और डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, इसके अलावा जैसे मैंने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में आपको बताया था कि तीन टर्म्स अगर एपी में दी हो तो हमें क्या माननी चाहिए बेटा, यहाँ भी ध्यान रखना, ये एक एक्स्ट्रा बात ऐड कर देता हूँ। If three terms are in GP कहा गया हो, if three terms are in GP अगर उसने बोल दिया है हमें, तो बेटा ध्यान रखना है आपको तीन टर्म्स लेनी है, A by R, A and A into R. क्यों सर यही क्यों लेनी है? क्योंकि इनकी प्रोडक्ट करोगे तो आर से आर कट जाता है, थोड़ा आसान हो जाता है सवाल करने में, ठीक है। मैं पहले इसी पे ही, इसी पे ही एक क्वेश्चन लेके शुरुआत करता हूं और बाकी क्वेश्चंस फिर देखते हैं। तो let's start with this question. जैसे अगर तीन नंबर्स की बात की गई हो और जीपी की बात की गई हो, तो मैंने जैसा अभी बोला आपको बेटा, हमेशा लेट करना है आपको क्या, जैसे इस क्वेश्चन में देखो कितने नंबर्स की बात की गई है, तीन नंबर्स की और जीपी में है, तो हमेशा क्या लेट करना है हमें, हमेशा लेट करने हैं तीन numbers, A by R, A and A into R, ठीक है। अब सम से पहले इनका प्रोडक्ट देखो, क्योंकि प्रोडक्ट में थोड़ा आसान हो जाती है चीज। प्रोडक्ट हमें गिवन है 27, तो इन तीनों की प्रोडक्ट हमें ऑलरेडी गिवन है 27, तो हम कहेंगे A by R into A into A into R, इन तीनों का जो प्रोडक्ट है वो 27 है, सही है। अब यहां पे बेटा आर से आर कट गया, बचा क्या ए क्यूब, ए क्यूब का वैल्यू कितना 27, तो यहां से हमारा ए का वैल्यू आ गया 3, तो आधा काम तो यहीं पे हो गया। ए का वैल्यू 3 आते ही हमें वो तीन नंबर्स पता लग गए क्या क्या बनेंगे, three by R, three and three into R, three R that is, ठीक है। अब इनके सम की बात कर लेते हैं। कहता है इन तीनों का सम, किनका, इन तीनों का सम जो है वो 13 है, तो चलो लिखो three by R plus three plus three into R, इन तीनों का सम जो है वो थर्टीन गिवन है अपने को, तो three by R plus three R is equal to ten हो जाएगा। और यहाँ से अगर आप आर एलसीएम लेते हो तो three plus three R square is equal to ten है हमारे पास, तो ये इक्वेशन बन जाएगी हमारी अल्टीमेटली थ्री आर स्क्वायर, ये टेन आर हो जाएगा बेटा, उस तरफ आके माइनस टेन आर हो जाएगा, समझ रहे हो, टेन आर हो गया, दूसरी तरफ आके माइनस टेन आर हो जाएगा, और ये थ्री आर स्क्वायर है plus three equal to zero. Ultimately हम इस इक्वेशन पे पहुंच जाएंगे। और बस अब क्वेश्चन खत्म होने वाला है। आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मैंने prime factorisation, uh, uh, middle term split method बताया था। मिडिल टर्म को स्प्लिट करो कि प्रोडक्ट करके नाइन आए, कैसे करोगे? तो आप कहेंगे sir three R square minus nine R minus R plus three बराबर जीरो, तो ऐसे बन जाएगा। उसके बाद मैंने क्या बोला था आपको बच्चों, बस जो मिडिल टर्म के कोफिशिएंट हैं उनका साइन चेंज करके लिख दो, जो मिडिल टर्म के कोफिशिएंट है उनका साइन चेंज करके लिख दो, मतलब माइनस नाइन है तो प्लस नाइन, माइनस वन है तो प्लस वन, और जो आर स्क्वायर का कोफिशिएंट है उससे डिवाइड कर दो, आर स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उससे डिवाइड कर दो, आपके पास आर की वैल्यू आ जाएगी। आर जो है कॉमन रेशियो जो है या तो थ्री होगी या वन बाई थ्री होगी, कुछ भी ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेट से मैं आर का वैल्यू थ्री ले लेता हूं, यदि आर का वैल्यू थ्री है बच्चों तो हमारे पास जो नंबर आएंगे वो आएंगे, यहाँ, यहाँ पे पुट करो तो three by three one, three and nine. लेकिन अगर आप आर का वैल्यू वन बाई थ्री भी पुट करते हैं ना तो ये three divided by one by three, तब ये नाइन हो जाएगा, ये थ्री रहेगा, ये वन हो जाएगा। तो नंबर पूछे थे उसने, नंबर्स कौन कौन से, हम कहेंगे नंबर तो वन थ्री नाइन ही है, चाहे आर का वैल्यू आप थ्री ले लो, चाहे आर का वैल्यू आप वन बाई थ्री ले लो, हमारे जो नंबर है बेटा वो वन थ्री नाइन ही रहेंगे। क्या ये समझ में आ गई है सबको बात? वो नंबर हमारे चेंज होने वाले नहीं है। तो इस क्वेश्चन से हमने एक बात सीखी कि कभी भी तीन नंबर्स की बात की गई हो, जीपी की बात की गई हो, तो तीन नंबर को हमें जो लेट करना है वो हमेशा ए, ए बाई आर, ए और ए इंटू आर ही लेट करना है टू मेक क्वेश्चन इजी। आप सोच के देखो अगर कुछ और लेट करते तो इतना आसानी से ना होता बेटा। देखो सिर्फ फ्लो में चले हैं हम, तो लाइनें लिखनी पड़ी, बट क्वेश्चन एक या दो मिनट से ज़्यादा का नहीं है और पेपर में बिल्कुल मिलते हैं क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चन पूरा नोट कर लिया होगा आपने और अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इसमें और चीज़ें आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। ये लो दूसरा सवाल ये रहा आपके सामने, ये वाला क्वेश्चन लेते हैं। तो आज का सेकंड क्वेश्चन है हमारा ये वाला क्वेश्चन कहता है man receives a pension starting with rupees hundred for the first year. Each year he receives 90% of what he received previous year. Find the maximum total amount he can receive if he lives forever. तो if he lives forever, अगर वो सारी उम्र जीता है, हमें पता नहीं है कब तक जिए है ना, इसलिए if he lives forever, तो उसकी जो टोटल पेंशन बनेगी, टोटल अमाउंट बनेगी पेंशन से, वो कितनी बनेगी? आप सारी बातें छोड़ो, मुझे ये बताओ फर्स्ट ईयर में उसे कितनी पेंशन मिलती है? आप कहेंगे सर पहले साल में सौ रुपये मिलती है। मैंने कहा सही बात है, तो पहले साल में मिलती है सौ रुपये बेटा। उसके बाद अगले साल में कितनी मिलेगी? Ninety percent, ninety percent बोले तो nine by ten, nine by ten किसका? हंड्रेड का। तीसरे साल में कितनी मिलेगी बेटा? जितनी प्रीवियस ईयर में मिली उसका नाइन्टी परसेंट हमें अगले साल में मिलेगी। तो हम कहेंगे अगले साल मिलेगी nine by ten, nine by ten किसका? पिछले साल का। पिछले साल कितना था? Nine by ten of hundred. तो ऐसे चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। कब तक चलता रहेगा सर? हमें नहीं पता, क्योंकि वो बंदा कब तक जिएगा हमें पता ही नहीं है। तो हम कहेंगे ये इन्फानाइट तक जाएगा। तो ध्यान से देखो, ये एक इन्फानाइट जीपी बन चुकी है और इन्फानाइट जीपी का फॉर्मूला हमें अच्छे से पता है बेटा। तो इन्फानाइट जीपी को कैसे निकालते हैं? A upon one minus R से निकालते हैं। Now here A is first term which is hundred and the common ratio is nothing but one by nine, यही है ना, nine by ten, sorry common ratio क्या है? नाइन बाई टेन। क्यों? क्योंकि अगर <laughs> आप सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करते हैं तो नाइन बाई टेन मिलेगा। तो here the common ratio is nine by ten, तो यहां रखते हैं यदि, तो it comes out to be hundred divided by one by ten, ये टेन ऊपर चला जाएगा और वैल्यू आ जाएगी वन थाउजेंड। तो आंसर ऑप्शन बी मैच करता है। यही सवाल का सही उत्तर होना चाहिए, यही सवाल का सही उत्तर है। तो ये बातें समझ में आ गई हैं बच्चों को, ऐसा मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बच्चे नोट्स बना रहे होंगे अच्छे से। बेटा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ने की जरूरत है बस, सवाल एक मिनट के अंदर अंदर मैक्सिमम क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है क्वांट का पेपर अटेम्प्ट करते हुए कि आप थोड़े से कॉन्शियस रहें, थोड़े अवेयर रहें कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। ध्यान से अगर हम क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं तो सवाल खत्म भी हो जाता है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक और जबरदस्त सवाल, एक और बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं बता दूं, मुझे एक बात बताओ बेटा, अगर टोटल टर्म्स मान लो टेन है, कितनी है सर? टेन, तो क्या मैं बोल सकता हूं उसमें आधी ओड होंगी आधी इवन होंगी? बिल्कुल। अगर टोटल ट्वेंटी टर्म्स है तो कैन वी से उसमें आधी इवन होंगी आधी ओड होंगी? तो ये बात तो क्लियर है ना हमें। अब आ जाओ सवाल पे, देखो तीसरा सवाल क्या बोलता है हमें। तो तीसरा क्वेश्चन कहता है हमें, in a GP with even number of terms, even number of terms मतलब टेन ट्वेंटी ऐसे करके even, the ratio of sum of odd terms to that of sum of total terms is one is to five. मेरी बात सुनो, हम एक जीपी ले लेते हैं इवन नंबर्स की। मान लो ये जीपी है एक, पहली टर्म वन है, second term A into R है, third term A into R square होगी, fourth term A into R cube होगी, fifth term A into R की पावर फोर होगी। ऐसे चलते हुए मान लेते हैं last term A into R की पावर एन है। ये हमने एक जीपी ले ली बेटा, ये इसकी फर्स्ट टर्म है, है ना, ये सेकंड है, ये थर्ड टर्म है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ टर्म है। बोलो सही बात कर रहा हूं मैं? और इससे जस्ट पहले वाली, इससे कौन सी से, इससे, इससे जस्ट पहले वाली कौन सी होगी? आ, ओड टर्म होगी वी कैन से, क्योंकि टोटल अगर इवन टर्म्स है तो फर्स्ट थर्ड फिफ्थ ऐसे चलेगी। Uh, उसको भी छोड़ दो, कहना ही से this is first term, this is third term, this is fifth term. अब पढ़ो बेटा सवाल, कहते हैं इन्हें, in a GP with even number of terms, ratio of sum of odd terms to that of sum of total terms is one is to five. तो आप ये बताओ बेटा जीपी का फॉर्मूला क्या होता है? अगर एन टर्म्स का सम पूछूं मैं जीपी में तो फॉर्मूला होता है sir A into R raise to power N minus one upon R minus one. यही था, देखो जीपी का फॉर्मूला लिखवाया हुआ है मैंने, लास्ट वीडियो में किया था हमने। तो चलो नीचे तो हमें sum of sum of total terms लेना है, तो इसका मतलब सम तो टोटल टर्म्स का हो जाएगा कितना, कहना इसे ये फॉर्मूला है, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, ये ध्यान से सुनो, ए इंटू आर की power N minus one upon R minus one. लेकिन अगर ऊपर हमें लेना है सम ऑफ ओड टर्म्स, बेटा ओड टर्म्स का मतलब समझते हैं ये वाली first term, third term, fifth term, ये वाली लेनी है। तो इन टर्म्स को ध्यान से देखो, इनकी फर्स्ट टर्म तो ए ही है, जो ओड टर्म्स है उनकी भी फर्स्ट टर्म तो ए ही है, लेकिन कैन आई से दैट यहाँ पे जो नंबर ऑफ टर्म्स है, अगर टोटल हमने एन मानी है तो जो ओड टर्म्स है उसमें तो टोटल टर्म्स हमारी एन बाई टू होंगी ना, नहीं समझे? उसमें तो टोटल टर्म्स, अच्छा पहले तो मुझे ये बता दो जो ये ओड वाली टर्म्स है इनकी कॉमन रेशियो क्या बनेगी? कॉमन रेशियो आर स्क्वायर बनेगी। ये बात देख रहे हो आप, जो ओड वाली टर्म्स लेनी है उनमें कॉमन रेशियो आर स्क्वायर बनेगी। ये देखो सिर्फ, सिर्फ ओड वाली को देखना, कॉमन रेशियो आर स्क्वायर बनेगी और number of terms N by two बनेगी। तो इस फॉर्मूले में अगर मैं आर की जगह आर स्क्वायर पुट करता हूं और एन की जगह बेटा एन बाई टू पुट करता हूं, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स ओड है, तो आर की power N minus one upon R minus one, R तो आर है ही नहीं इसमें, वो तो आर स्क्वायर माइनस वन है क्योंकि कॉमन रेशियो आर स्क्वायर है हमारी। तो ऊपर वाला रिप्रेजेंट करता है हमारी ओड टर्म्स के सम को और नीचे वाला रिप्रेजेंट करता है हमारी टोटल टर्म्स के सम को। तो इन दोनों का रेशियो हमें वन बाय फाइव गिवन है और हमें कॉमन रेशियो निकालनी है, बिल्कुल आराम से निकाल लेंगे। लेकिन ये लाइन दोबारा सुनो, देखो नीचे तो हमने डायरेक्ट फॉर्मूला लगाया बेटा किसका, sum of N terms of GP का, ऊपर हमने वही फॉर्मूला लगाया है लेकिन ओड टर्म्स के लिए। अब ओड वाली टर्म्स लोगे तो कॉमन रेशियो आर स्क्वायर है, तो आर की जगह आर स्क्वायर आएगा और number of terms N by two होंगी क्योंकि आधी इवन तो आधी ओड होंगी, इसलिए एन की जगह पे एन बाई टू रखा है हमने कॉमन। हाँ जी, और फर्स्ट टर्म दोनों में सेम है, देख सकते हो आप जहां पे लिखा हुआ है। तो अब ये वन बाय फाइव बन गया हमारा, ए से ए कैंसिल आउट हो गया, देखो यहाँ पे ध्यान से, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो ये बनेगा हमारा आर की power N minus one upon R square minus one, which is nothing but r minus 1 into r plus 1. Basically a square minus b square का फॉर्मूला लग गया है ना, तो r minus 1 into r plus 1 divided by r की power n minus 1 upon r minus 1.
तो ये हमें वन बाय फाइव दिया हुआ है यहाँ पे, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो गए, आर माइनस वन से R minus one cancel out हो गया। तो अल्टीमेटली क्या बचा हमारे पास बच्चों, हमारे पास बचा sir ultimately one by R plus one बराबर, देखो यही तो बचा, बाकी तो सब cancel out, is equal to one by five. तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो आर प्लस वन का वैल्यू हमारा फाइव हो जाएगा, और कॉमन रेशो पूछी थी तो हम कहेंगे answer of this question should comes out to be four. तो फोर ही सवाल का सही उत्तर है, कॉमन रेशो हमारी चार आएगी बेटा, यही सवाल का सही उत्तर है। तो आई होप सो इस क्वेश्चन में बच्चों को मजा आया करके। अगर हम ध्यान से फॉर्मूला लगाएं तो इसमें sum of, sum of n terms of GP का फॉर्मूला लगना था और क्वेश्चन का आंसर बड़े ही प्रेम प्यार से हमारा आ गया। तो इतने क्वेश्चन करवाने का पर्पस यही है बेटा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी मैं ही करवा दूं ताकि आप लोग अगर प्रैक्टिस भी थोड़ी कम कर पाओ लेकिन ये रिवाइज करके चले जाओ पेपर में तो भी हमारा पेपर अच्छा हो। ठीक है, दिस इज अल्टीमेट पर्पस, और यही पर्पस आपका भी होना चाहिए कि तैयारी हमारी बढ़िया हो, किसी भी तरह से हो। तो एक क्वेश्चन और करवाता हूं और फिर एक, एक क्वेश्चन आपको मैं होमवर्क में भी दूंगा। तो एक सवाल और ले लेते हैं क्योंकि वो सवाल भी मुझे बहुत पसंद है और वो सवाल बहुत सारे कॉमन एंट्रेंस एग्जाम्स में देखा गया है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन मैं आपको लिख देता हूं बेटा। क्वेश्चन है, क्वेश्चन सुन लो, आप समझ जाएंगे क्वेश्चन को कि लैंग्वेज से। सवाल ये है, क्वेश्चन है if a ball is thrown, question लिख लीजिएगा, if a ball is thrown, if a ball is thrown from a height of, हाँ, from a height of 360 meter, from a height of, from a height of 360 meters, ये क्वेश्चन में गिवन है हमें। नाउ आगे वो बोलता है it bounces, it bounces two third times, two third times, two third times, किसका two third times, of every last bounce, every last bounce. ठीक है, जितनी बाउंस पीछे हुई थी उसका टू थर्ड वो बाउंस हो जाती है। ठीक है, आगे क्वेश्चन में है हमारे पास, उसके बाद लास्ट लाइन लिखो, बस क्वेश्चन खत्म करते हैं। Calculate the total distance covered by the, calculate the, calculate the total distance, ये बीच में, हाँ जी थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, अब लिखते हैं calculate the total distance, calculate the total distance, कौन सा टोटल डिस्टेंस निकालना है बेटा हमें, calculate the total distance covered by the, covered by the ball, covered by, covered by the ball Covered by the ball कब तक? कवर्ड बाय द बॉल, इसमें लिखा हुआ है covered by the ball till it stops, till it stops. जब तक वो रुके नहीं तब तक का टोटल डिस्टेंस बताना। अब कब रुकेगी ये तो पता ही नहीं हमें, तो बेटा जब यही नहीं पता कब रुकेगी, कितनी बार बाउंस करेगी, तो हम इन्फानाइट तक मान के चलते हैं, ऐसे बाउंस करती रहेगी, करती रहेगी, करती रहेगी। तो इन्फानाइट जीपी का ही सवाल है, लेकिन बड़ा प्यारा सवाल है। देखो मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्वेश्चन कैसे किया जाता है, फिर एक क्वेश्चन होमवर्क में भी दूंगा आपको। वो कहता है कि 360 मीटर से वो बाउंस की, मतलब कि आपने 360 मीटर ऊपर से उछाली बेटा, ऐसे आई नीचे, ये 360 मीटर है, फिर वो यहां से ऐसे करके बाउंस हुई, लेकिन टू थर्ड, टू थर्ड किसका, 360 का, और फिर इतनी ही नीचे आई। ये कितना होगा, टू थर्ड है बेटा, ये, ये कितना है ये देख लो पहले, ये, ये टू थर्ड ऊपर गई, टू थर्ड किसका, 360 का, तो टू थर्ड ऑफ 360 कितना बनेगा, मैं यहां लिख लूं टू थर्ड ऑफ 360, मतलब कि 120 टू जा 240, तो 240 ऊपर बाउंस की, फिर 240 नीचे आई, बोलो सही है। फिर उसके बाद इसका टू थर्ड किसका, जितना पीछे थी उसका टू थर्ड बाउंस की और फिर उतनी ही नीचे आई, ऐसे चलती रही है, फिर टू थर्ड बाउंस की उतना ही नीचे आई, ऐसे चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। इस बार ये टू थर्ड किसका है, टू थर्ड है इस बार 240 का, जितना पीछे बाउंस की थी उसका टू थर्ड वो फिर से बाउंस की। नहीं आई समझ में, आ गई ये चीज बेटा? मतलब अगली बार जो ये वाला टू थर्ड है, ये टू थर्ड हम लेंगे 240 का, तो this comes out to be eighty two जा 160, तो 160 ऊपर जाएगी फिर 160 नीचे आएगी, ऐसे चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। अब मैं आपको बहुत आसान तरीका बताता हूं, देखो इस सवाल को करने का। आप ये बताओ, ये 360 था है ना, यहां से शुरुआत हुई थी, यहीं पे रोक दो बेटा, अगले बाउंस, मतलब यहां से शुरुआत की थी ऊपर से और यहां पे रोक दो, यहां साइकिल कंप्लीट होता है इसका। ये रेड रेड पॉइंट्स को देखो, यहां से यहां तक एक साइकिल है, तो 360 पहले वाला कंप्लीट साइकिल में वो चली 360 प्लस 240, मतलब 240 कैसे आया ये, टू थर्ड ऑफ 360, तो ये हो गया आपका 600 पहले साइकिल में। दूसरे साइकिल में फिर वो 240 चली और फिर 160 ऊपर गई, तो दूसरा साइकिल यहाँ कंप्लीट होगा, है ना, यहाँ से यहाँ तक का दूसरा साइकिल है, तो ये हो गई 400, ऐसे चलती रहेगी वो। फिर वो 160 चलेगी और फिर 160 के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक लोगे तो टू थर्ड ऑफ 160 लोगे, जितना भी आएगा, फिर ये वैल्यू हो जाएगी एंड सोन सोन सोन, ये चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। बोलो सही है इतना? पहले साइकिल कंप्लीट होने तक यहाँ से लेके यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक 600, फिर दूसरे साइकिल में 400, और कहाँ तक जाएगी, इन्फानाइट तक जाएगी। तो एक इन्फानाइट जीपी बन जाएगी 600 प्लस 400 दूसरे साइकिल में, ऐसे चलती रहेगी, चलती रहेगी, कब तक, इन्फानाइट तक। तो इस इन्फानाइट जीपी का हमें सम निकालना है। इसकी फर्स्ट टर्म ये 600 है और कॉमन रेशियो हमारी टू थर्ड ही बनेगी, चार सौ बटे छः सौ टू थर्ड बनेगी बेटा।
बेसिकली उतनी बनेगी जितनी गिवन है, उतनी बनेगी जितनी गिवन है। तो इन्फानाइट जीपी का फॉर्मूला लगा दीजिए, तो आप कहेंगे सर 600 अपॉन 1 माइनस, क्या था formula, A upon 1 minus R, तो 1 माइनस टू बाई थ्री, तो आप कहेंगे 600 डिवाइडेड बाय 1 बाई थ्री, तो आंसर होना चाहिए क्वेश्चन का 1800। 1800 ही इस सवाल का सही उत्तर है। देखो मैं शॉर्टकट बता दूं आपको, चुटकी बजा के सवाल कर दोगे अगली बार। पहले तो समझ लो इसमें यार क्या हुआ। 360 मीटर से आपने नीचे की बेटा, फिर टू थर्ड ऊपर गई, तो टोटल मिला के कितनी हो गई ऊपर तक आने में 600, फिर ऊपर से नीचे 240 गई और फिर उसका टू थर्ड ऊपर गई, मतलब 160, तो 240 प्लस 160 सेकंड साइकिल में दैट्स इज 400। बस दो ही बहुत है हमारी, क्यों? क्योंकि इन्फानाइट तक जाना है हमें, तो इन्फानाइट जीपी का सम निकाल दिया। आप तो बस पहले देखो, आप तो बस ये दो वैल्यू निकाल लो, तुरंत सवाल का आंसर हो जाएगा। आपकी कॉमन रेशियो यही बनने वाली है, फर्स्ट टर्म बेटा ये है, तो बस इतना काम करना है आपको और क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। तो आई होप सो ये समझ में आया बच्चों को, इतना काम समझ में आया।